स्वागत है दोस्तों आप सभी का इस नए वीडियो में जिसका नाम है साम्राज्यवाद एवं उपनिवेशवाद। बेसिकली इस वीडियो में हम साम्राज्यवाद के ऊपर विस्तार से चर्चा करेंगे, साथ ही साथ में उपनिवेशवाद के बारे में भी थोड़ी बहुत जानकारी लेंगे ताकि साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद को हम अच्छे से समझ सकें। इसके अलावा साम्राज्यवाद का उदय एवं विस्तार किस तरीके से हुआ, इसके क्या-क्या कारण रहे हैं, साथ ही साथ में साम्राज्यवाद पर जे ए हॉब्सन के क्या विचार रहे हैं उसके बारे में भी हम विस्तार से चर्चा करेंगे। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और बात करते हैं साम्राज्यवाद के ऊपर। दोस्तों अगर हम बात करें साम्राज्यवाद की तो इसका जो अवधारणा है, साम्राज्यवाद की जो अवधारणा है, ये बहुत ही व्यापक अवधारणा है। कुछ लेखक साम्राज्यवाद को किसी और तरीके से डिफाइन करते हैं तो कुछ जो है किसी और तरीके से डिफाइन करते हैं। कुछ लेखकों का मानना है कि साम्राज्यवाद जो है वो उसको राजनीतिक प्रभुत्व के रूप में देखते हैं। इनका मानना है कि अगर किसी देश का किसी अन्य देश के ऊपर राजनीतिक तौर पर अपना कब्जा हो जाता है तो उसको वो साम्राज्यवाद की संज्ञा देते हैं। वहीं कुछ जो विचारक हैं उनका मानना है कि अगर कोई देश अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किसी भी प्रकार का प्रभुत्व स्थापित करता है किसी भी छोटे देश पे या किसी भी देश पे, तो वो साम्राज्यवाद की संज्ञा उसको देते हैं। अगर हम इसके शाब्दिक अर्थ को समझने का प्रयास करें तो साम्राज्यवाद जो है वो इम्पेरियलिज्म से निकला है। अंग्रेजी में इसको इम्पेरियलिज्म कहते हैं और ये लैटिन भाषा के एक इम्पेरियम से निकला है जिसका अर्थ होता है टू कमांड, यानी कि आदेश देना। इस प्रकार से अगर हम साम्राज्यवाद शब्द को देखें तो ये एक देश का दूसरे देश के ऊपर प्रभुत्व को दर्शाता है, यानी कि एक देश का दूसरे देश के ऊपर आधिपत्य, प्रभुत्व क्या कहलाता है, साम्राज्यवाद कहलाता है। और ये आधिपत्य या ये प्रभुत्व जो है वो किस तरीके का हो सकता है, तो ये जो है आर्थिक हो सकता है, सामाजिक हो सकता है, राजनीतिक हो सकता है, सैनिक हो सकता है। यानी कि एक देश का दूसरे देश के ऊपर आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, सैनिक दृष्टि से किसी भी प्रकार का प्रभुत्व अगर वो है तो वो साम्राज्यवाद कहलाता है। इसके अलावा एक चीज़ और ये देखने को मिलता है कि साम्राज्यवाद में जो है प्रत्यक्ष नियंत्रण एक देश का दूसरे देश के ऊपर होता है। क्या होता है, साम्राज्यवाद में एक देश का दूसरे देश के ऊपर प्रत्यक्ष नियंत्रण देखने को मिलता है। ठीक है, वहीं अगर हम बात करें उपनिवेशवाद की, तो उपनिवेशवाद जो है ये भी हालांकि दोनों मिलते जुलते हैं, साम्राज्यवाद की तरह ये भी दिखता है, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ जो डिफरेंस है वो है ये कि अगर कोई शक्तिशाली राष्ट्र किसी अन्य दुर्बल राष्ट्र पर व्यापारिक माध्यम से नियंत्रण स्थापित करता है, किस माध्यम से, व्यापारिक माध्यम से नियंत्रण स्थापित करता है, तो वो उसको उपनिवेशवाद कहा जाता है। सपोज इंग्लैंड जो, सॉरी ब्रिटेन जो है ईस्ट इंडिया कंपनी, वो भारत में हमारे यहाँ पर आती है 1608 में हॉकिंस आता है।
जहांगीर के दरबार में। और हॉकिंस के आने के बाद भारत में क्या करता है ईस्ट इंडिया कंपनी, वो व्यापार करना प्रारंभ करता है। तो जब 1608 से सत्रह सौ सत्तावन तक ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में व्यापार कर रही थी तो उस टाइम पर भारत जो था एक उपनिवेश था, यानी कि अंग्रेजों का वहाँ पर उपनिवेशवाद था वो, ठीक है। लेकिन सत्रह सौ सत्तावन के बाद जैसे ही वो प्रशासनिक नियंत्रण अपने हाथों में लेते हैं, ठीक है, क्या करते हैं, प्रशासनिक नियंत्रण अपना हाथों में लेते हैं, उसके बाद से उनका भारत के ऊपर प्रत्यक्ष नियंत्रण आ जाता है, है ना। प्रत्यक्ष नियंत्रण आने के बाद ही भारत में क्या शुरू होता है, अंग्रेजों का साम्राज्यवाद शुरू होता है। तो हम भारत में जो अंग्रेजों के शासन व्यवस्था रही है उसको हम उपनिवेशवाद और उपनि साम्राज्यवाद दोनों तरीके से देख सकते हैं। सत्रह सौ सत्तावन से पहले का जो काल था उसको हम उपनिवेशवाद के रूप में देख सकते हैं, और सत्रह सौ सत्तावन चूंकि यहाँ पर प्रत्यक्ष नियंत्रण स्थापित हो चुका था इसलिए हम इसको साम्राज्यवाद की संज्ञा दे सकते हैं, ठीक है। तो एक चीज़ यहाँ पर जो आपको क्लियर हुआ होगा कि साम्राज्यवाद में जो है यहाँ पर एक देश का, शक्तिशाली राष्ट्र का दूसरे देश पर प्रत्यक्ष नियंत्रण होना आवश्यक है, ठीक है। और ये नियंत्रण चाहे वो आर्थिक हो, सामाजिक हो, राजनीतिक हो या सैनिक हो, किसी भी दृष्टि से आधिपत्य हो सकता है, ठीक है। किसी क्षेत्र पर राजनीतिक प्रशासनिक नियंत्रण करके उसके क्षेत्र पर पूरा कब्जा जमा लेना क्या कहलाता है, साम्राज्यवाद कहलाता है, और वहां पर प्रत्यक्ष नियंत्रण देखने को मिलता है। वहीं अगर हम उपनिवेशवाद की बात करें तो व्यापार और अन्य नीतियों के माध्यम से एक देश का दूसरे देश के ऊपर आर्थिक नियंत्रण स्थापित हो जाता है, तो उसको हम उपनिवेशवाद कहते हैं। यहाँ पर प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष दोनों तरीके का नियंत्रण देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि वहाँ पर वो प्रत्यक्ष नियंत्रण भी हो और हो सकता है कि वहाँ पर अप्रत्यक्ष नियंत्रण भी हो। तो ऐसी स्थिति को हम क्या कहेंगे, उपनिवेशवाद कहेंगे। I hope ये साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद के बारे में आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए अब हम बात करते हैं साम्राज्यवाद के उदय और इसके विस्तार की। दोस्तों अगर हम साम्राज्यवाद के उदय की बात करें और इसके विस्तार की बात करें तो साम्राज्यवाद का जो उदय होता है वो फ्रांस में होता है। कहाँ पर? फ्रांस में। फ्रांस में एक हम कह सकते हैं कि यूरोपीय जो देश रहे हैं वहाँ पर सोलहवीं शताब्दी में भौगोलिक विस्तार की अवधारणा का विकास होता है और नए नए क्षेत्र क्षेत्रों पर यूरोपीय देश जो है वो अपना कब्जा जमाते हैं, जिससे साम्राज्यवाद का उदय होता है। अब ये प्रश्न उठता है कि ये नए नए क्षेत्रों पर कब्जा जमाते क्यों हैं? तो दोस्तों होता क्या है कि ब्रिटेन, पुर्तगाल और स्पेन जैसे जो यूरोपीय देश रहे हैं उन्होंने अमेरिका, कनाडा, लैटिन अमेरिका जैसे राष्ट्रों की खोज करना प्रारंभ कर दिया और उन पर अपना नियंत्रण स्थापित करना शुरू कर दिया। इस तरीके से साम्राज्यवाद का उदय और विस्तार प्रारंभ होता है। लेकिन सत्रह सौ छिहत्तर में अमेरिकी क्रांति आती है, जिसके बाद साम्राज्यवाद थोड़ा धीमा पड़ता है और इसकी रफ्तार थोड़ी धीमी हो जाती है।
लेकिन 1870 के दशक में होता क्या है, औद्योगिक क्रांति आती है और औद्योगिक क्रांति के परिणाम स्वरूप एक बार फिर से साम्राज्यवाद अपनी चरम सीमा पर पहुंच जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि चूंकि औद्योगिक क्रांति आती है, परिणाम स्वरूप कच्चे माल और नए बाजार की खोज ने पुनः साम्राज्यवाद को जीवित कर दिया। और इस दौर में यूरोपीय देशों के साथ साथ में जर्मनी, इटली, अमेरिका और जापान जैसे राष्ट्र भी साम्राज्यवादी ताकतों के रूप में उभर कर सामने आए और यह सिलसिला आगे चलता रहा। साम्राज्यवाद के कारण ही 1914 से लेकर 1918 में प्रथम विश्व युद्ध भी लड़ा गया। ये साम्राज्यवाद का ही, साम्राज्यवाद की ही देन थी एक तरीके से, इसी का एक परिणाम था। होता क्या है, साम्राज्यवाद के अप, सभी जो देश थे, शक्तिशाली राष्ट्र थे, वो अपना साम्राज्यवाद स्थापित करने के लिए उनके बीच में प्रतिस्पर्धा शुरू हो गई, जिसके परिणाम स्वरूप 1914 से 1918 में प्रथम विश्व युद्ध लड़ा गया। इसके बाद फिर प्रथम विश्व युद्ध के बाद थोड़ी सी जो रफ्तार है साम्राज्यवाद की वो धीमी पड़ती है, लेकिन 1930 में जर्मनी में नाजीवाद और इटली में फासीवाद का उदय होता है और इसने फिर से एक बार क्या करा, साम्राज्यवाद को और भी आगे बढ़ाया। परिणाम स्वरूप द्वितीय विश्व युद्ध फिर सामने देखने को मिलता है। द्वितीय विश्व युद्ध जो था ये भी साम्राज्यवाद के विस्तार का ही परिणाम था। इसके बाद क्या होता है, जैसे द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होता है 1945 में, विश्व को यह समझ में आ चुका होता है कि अब अगर ऐसा वॉर दोबारा हुआ तो शायद दुनिया समाप्त हो जाएगी, क्योंकि जापान के ऊपर जो है अमेरिका द्वारा परमाणु बम गिराया जा चुका था। तो अब समझ में आ चुका था लोगों को और विश्व को कि अगर दोबारा से ये विश्व युद्ध होता है एक और, तो फिर दुनिया में कोई भी नहीं बच पाएगा शायद। तो इस वजह से 1945 में यूएनओ यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन होता है और यहाँ से साम्राज्यवाद का पतन प्रारंभ होता है दोस्तों। और द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद आपको पता होगा एशिया, अफ्रीका और लैटिन अमेरिका देशों में जितनी भी साम्राज्यवादी ताकतें थी उन्होंने उनको स्वतंत्र करना शुरू कर दिया। क्यों? क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ये जो खुद साम्राज्यवादी ताकतें थीं वो खुद आपस में टकराते हुए इतनी कमज़ोर हो चुकी थी कि उनको अन्य देशों के ऊपर उनका नियंत्रण रखना काफ़ी मुश्किल हो चुका था। साथ ही साथ में कुछ विदेशी, कुछ जो है अंतर्राष्ट्रीय नियम कानून भी बनाए जा चुके थे। इस वजह से जो है साम्राज्यवाद धीरे-धीरे कमज़ोर पड़ता चला गया और अंततः 1990 में सोवियत संघ का विघटन और दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद की नीति की समाप्ति के साथ ही साम्राज्यवाद का अंत हो जाता है। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि साम्राज्यवाद का विस्तार किस तरीके से हुआ और 1990 तक आते आते साम्राज्यवाद जो है वो खत्म हो चुका था।
अगला जो टॉपिक है हमारा वो है साम्राज्यवाद के उदय के कारण। इसके उदय के कारण क्या-क्या रहे हैं, किस वजह से ये साम्राज्यवाद का उदय हुआ। तो अब देखेंगे तो पहला जो मुख्य कारण है, यहाँ पर मैं चार पांच कारण ही बताऊंगा आपको। अगर आप गूगल करेंगे तो वहाँ पर बहुत सारे कारण आपको मिल जाएंगे, तो मैं उस पर नहीं जा रहा। चार पांच जो इंपॉर्टेंट कारण रहे मैं उसको यहाँ पर आपको बता देता हूँ। सबसे जो पहला कारण रहा है वो है भौगोलिक विस्तार की नीति। आपको पता होगा कि यूरोप में जो है भौगोलिक विस्तार की नीति पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में अपनाई गई, ठीक है। इसके बाद वहाँ पर जो है इसी ने जो है साम्राज्यवाद के उदय में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई निभाई। नए नए क्षेत्रों की खोज की गई, उन पर कब्जा जमाया गया और इसी प्रवृत्ति ने साम्राज्यवाद को आगे बढ़ाया और साम्राज्यवाद का ये मुख्य कारण बना। भौगोलिक विस्तार यानी कि एक जो राष्ट्र था वो दूसरा दूसरे राष्ट्रों पर कब्जा जमाकर अपने लोगों को वहाँ बसा रहा था, ठीक है, अपनी शक्ति को बढ़ा रहा था, आय के साधन जो है वो तलाश रहा था। तो इस तरीके से अलग-अलग जो नए-नए क्षेत्रों की खोज हुई, इसने क्या करा, एक तरीके से साम्राज्यवाद के उदय में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। दूसरा जो मुख्य कारण बना वो था औद्योगिक क्रांति। औद्योगिक क्रांति साम्राज्यवाद के उदय में दोस्तों सबसे बड़ा कारण माना जाता है और मेरे ख्याल से ये सबसे महत्वपूर्ण कारण भी था, क्योंकि 1870 में जैसे ही औद्योगिक क्रांति आती है, 1870 के दशक में होता क्या है, यूरोप में जो है वहाँ पर उत्पादित वस्तुएं जो हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाती है। वस्तुओं का निर्माण इतनी मात्रा में हो जाती है कि उनका यूरोपीय देशों में खपत कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो एक तो निर्मित माल के लिए बाजार ढूंढना, साथ ही साथ में वस्तुएं बनाने के लिए कच्चे माल की तलाश की भी आवश्यकता पड़ गई और इसने क्या करा, नए नए क्षेत्रों की तलाश शुरू हुई और जिसके बाद साम्राज्यवाद का उदय प्रारंभ हुआ और इसका एक महत्वपूर्ण कारण बना औद्योगिक क्रांति। नेक्स्ट जो महत्वपूर्ण कारण था वो था जनसंख्या वृद्धि। 19वीं शताब्दी के अंत तक यूरोपीय देशों में जनसंख्या का विस्फोट देखने को मिलता है। ब्रिटेन की आबादी को अगर हम देखें तो वो तीन गुना हो जाती है, वहीं जर्मनी और नीदरलैंड की आबादी दोगुनी हो गई थी। इस बढ़ती हुई आबादी को रोजगार देने के लिए और उनको बसाने के लिए अधिक क्षेत्रों की आवश्यकता थी, जिस कारण से क्या हुआ, साम्राज्यवादी नीति को अपनाया गया। इसके अतिरिक्त एक और जो मुख्य कारण था वो था ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार। ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार ने भी साम्राज्यवाद के उदय में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, क्योंकि ईसाई मिशनरी जो हैं वो एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्रों में जाकर अपने ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करते थे, जिससे नए नए क्षेत्रों की खोज हुई और साम्राज्यवादी ताकतों ने ये धार्मिक प्रचार के माध्यम से अपना नियंत्रण अन्य क्षेत्रों पर स्थापित करना प्रारंभ कर दिया। तो ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार ने भी साम्राज्यवाद के उदय में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और भी बहुत कारण आप गूगल करके उसको देख सकते हैं आसानी से, मैं यहाँ चार ही कारण आपको बता रहा हूँ। तो अगला जो हमारा टॉपिक है साम्राज्यवाद पर जे ए हॉब्सन के विचार।
हॉब्सन के क्या विचार हैं साम्राज्यवाद के ऊपर, उसके बारे में अब देख लेते हैं। अठारह में दक्षिण अफ्रीका में ये युद्ध होता है जिसे वोर युद्ध के नाम से जाना जाता है, और ये युद्ध ब्रिटिश साम्राज्य और दक्षिण अफ्रीका में जो समुदाय है वोर समुदाय, उनके बीच में लड़ा गया। और इसी युद्ध के दौरान हॉब्सन ने साम्राज्यवाद की सैद्धांतिक व्याख्या प्रस्तुत करी। ठीक है, और साम्राज्यवाद का इन्होंने अर्थ क्या बताया है, इनका मानना था कि उद्योगपतियों द्वारा विदेशी बाजारों तथा विदेशी निवेश के माध्यम से अपनी अधिशेष पूंजी के निकास के लिए रास्ते खोलना चाहते हैं। क्या कहते हैं कि साम्राज्यवाद का जो अर्थ है इनके अनुसार, इनका मानना है कि उद्योगपति जो होते हैं वो क्या करते हैं, विदेशी बाजार और विदेशी निवेश के माध्यम से जो अपनी अधिशेष पूंजी है उसके निकालने के लिए एक रास्ता खोलना चाहते हैं। अतः आर्थिक साम्राज्यवाद का जो मुख्य तत्व इन्होंने बताया वो बताया विदेशी निवेश तथा बड़े-बड़े बैंकों के समूह को। इनका मानना है कि जो विदेशी निवेश है और बड़े-बड़े बैंकों का जो समूह है ये आर्थिक साम्राज्यवाद का मुख्य तत्व है, जो इन साम्राज्यवादी नीतियों को प्रोत्साहन देता है। और यही बड़े-बड़े बैंक, विदेशी उद्योगपति ये क्या करते हैं, ये करते हैं आर्थिक जो साम्राज्यवाद है, साम्राज्यवादी जो नीतियां हैं उसको ये प्रोत्साहित करते हैं। हॉब्सन के अनुसार साम्राज्यवाद का जो मूल सार है वो है औद्योगिक दृष्टि से विकसित राष्ट्रों द्वारा जो निम्न और पिछड़ी जाति के लोग हैं उनकी भूमि एवं उनके प्राकृतिक संसाधनों पर आर्थिक तथा राजनीतिक प्रभुत्व स्थापित करने के लिए संघर्ष है। हॉब्सन के अनुसार साम्राज्यवाद क्या है, तो इनके अनुसार साम्राज्यवाद का अर्थ है औद्योगिक दृष्टि से विकसित राष्ट्रों द्वारा निम्न तथा पिछड़ी जातियों की भूमि और उनकी प्राकृतिक संसाधनों पर आर्थिक एवं राजनीतिक प्रभुत्व स्थापित करने के लिए संघर्ष है। और इस संघर्ष की जड़ें निर्मित माल और अधिशेष के लिए बाजार ढूंढने में निहित है। जो ये संघर्ष होता है वो किस लिए होता है, तो ये संघर्ष जो है वो होता है अपने निर्मित माल और अधिशेष के लिए बाजार ढूंढने के लिए। ये इन चीज़ों के लिए अपने निर्मित माल को बेचने के लिए, साथ ही साथ में कच्चे माल को प्राप्त करने के लिए नए नए क्षेत्रों की तलाश करते हैं। इसी वजह से जो है क्या होता है, साम्राज्यवाद का विस्तार होता है। और इन्हीं उद्देश्यों की पूर्ति के लिए साम्राज्यवाद का विस्तार शक्तिशाली राष्ट्रों द्वारा किया जाता है। हॉब्सन का मानना था कि साम्राज्यवाद के समर्थन में जो निर्णायक भूमिका होती है वो होती है पूंजीपति वर्गों का। पूंजीपति वर्ग जो होते हैं उन्होंने साम्राज्यवाद के समर्थन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जो साम्राज्यवाद को जो है एक लाभकारी पूंजी निवेश के माध्यम से प्रयोग करना चाहते हैं, पूंजी का निवेश एक जरिया बनाना चाहते थे साम्राज्यवाद को, जिसके माध्यम से, साम्राज्यवाद के माध्यम से नए नए क्षेत्रों पर कब्जा जमा कर वहाँ पर पूंजी का निवेश किया जा सके, वहाँ पर अपने निर्मित वस्तुओं को बेचा जा सके और साथ ही साथ में उस क्षेत्र से कच्चे माल को प्राप्त करके दोबारा से उसका निर्मित किया जाए और फिर से दोबारा वहीं पर निर्मित माल को बेचा जा सके।
तो कुल मिला के ये कहना चाहते हैं कि जो पूंजीपति वर्ग है वो उपनिवेशों को एक लाभकारी माध्यम देखते हैं, एक लाभकारी माध्यम मानते हैं। साथ ही साथ हॉब्सन का मानना था कि अगर हम पूंजीवादी उत्पादन की जो अधिकता है, जो उत्पादन जो अधिक हो रहा है, उसको अगर कंट्रोल कर लें और इसके साथ साथ में जो इसका दुरुपयोग हो रहा है उसको अगर हम दुरुस्त कर लें, ठीक कर लें, तो हमें दूसरों देशों पर कब्जा जमाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी और साम्राज्यवाद पनपेगा ही नहीं। तो इन्होंने तो सबसे पहले बताया कि साम्राज्यवाद है क्या। तो साम्राज्यवाद इनके अकॉर्डिंग क्या है, तो एक शक्तिशाली राष्ट्र द्वारा, एक विकसित राष्ट्र द्वारा कमज़ोर राष्ट्र या निम्न जाति के भूमि और उनके प्राकृतिक संसाधनों पर आर्थिक और राजनीतिक नियंत्रण स्थापित करना साम्राज्यवाद कहलाता है हॉब्सन के अनुसार। अब साम्राज्यवाद का मुख्य कारण क्या बताया इन्होंने, तो साम्राज्यवाद का जो मुख्य कारण रहा इनके अनुसार, इनका मानना है कि साम्राज्यवाद का मुख्य कारण पूंजीवादी उत्पादन प्रणाली नहीं है, बल्कि आय के गलत वितरण है। इनका मानना है कि जो आय का वितरण गलत तरीके से हुआ पड़ा है, कुछ वर्ग के पास जो है बहुत सारी पूंजी है तो कुछ वर्गों के पास बिल्कुल कुछ है ही नहीं, तो ये जो आय का जो वितरण है ना वही गलत है और इसी की वजह से साम्राज्यवाद का विस्तार हुआ है। अतः साम्राज्यवाद की धारणा का आकलन करते हुए हॉब्सन ने पूंजीवाद की नहीं बल्कि पूंजीवाद की विकृति की आलोचना की है। ठीक है, पूंजीवाद को ये दोषी नहीं ठहराते, इनका मानना है कि पूंजीवाद इसके लिए, साम्राज्यवाद के लिए दोषी नहीं है, बल्कि पूंजीवाद में जो विकृतियां हैं वो दोषी है साम्राज्यवाद के लिए, जो इसे विदेशों में प्रसारण के लिए मजबूर करती है और उस अधिशेष को खपाने में सहायता करती है जिसमें स्थानीय बाजार समर्थ नहीं होते हैं। दूसरे शब्दों में दोष उस वितरण की गलत अर्थव्यवस्था में है जिसे एक आर्थिक अल्पतंत्र अपने निहित स्वार्थी स्वार्थ के संचालित करने के लिए यूज करता है। इनका मानना है कि जो दोष है ना वो पूंजीवाद में नहीं है, बल्कि गलत वितरण की जो प्रणाली, गलत प्रणाली है उसमें है, जिससे एक पूंजीपति वर्ग जो अल्पतंत्र है वो अपने आर्थिक हितों की पूर्ति करने के लिए क्या करता है, अपने स्वार्थों की पूर्ति करने के लिए साम्राज्यवाद को बढ़ावा देता है। हॉब्सन के अनुसार साम्राज्यवाद का जो एक और मुख्य कारण रहा है वो क्या रहा है, वो रहा है पूंजी निवेश पर अत्यधिक बल देना। दूसरा क्या कारण रहा है, पूंजी निवेश पर अधिक बल देना और साथ ही साथ में अपने ही देश में वेतन भोगी द्वारा अल्प उपभोग।
इसके अलावा जो साम्राज्यवाद का जो दूसरा मुख्य कारण क्या था, एक तो पूंजी निवेश, जो उद्योगपति हैं उनके द्वारा क्या कहा, किस बात पर बल दिया जा रहा है कि अपने पूंजी को निवेशित करना है, कहीं ना कहीं लगाना है, चाहे वो उद्योग हो कहीं भी। दूसरा जो बताया कि वहाँ के जो लोग हैं, जो वेतन भोगी हैं, उनके द्वारा अपने देशों में निर्मित वस्तुओं का कम उपयोग करना, क्योंकि उनके पास संसाधन है नहीं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा वस्तुएं खरीद सके, उनके पास इतना पैसा है नहीं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा जो वस्तुएं निर्मित है वो उसको खरीद सके और वो जो वस्तुएं निर्मित हुई हैं उनके देशों में उसको खपा सके। दूसरे शब्दों में अगर देखा जाए तो पूंजीपति अपने मुनाफे का एक बहुत बड़ा भाग बजाय वेतन तथा अन्य सुविधाओं के रूप में मजदूरों में बांटने के वो क्या करता है, उसे निवेश में लगाना चाहता है। और मजदूरों का कम वेतन होने के कारण उनकी क्रय शक्ति क्या होती है, सीमित रहती है, अधिक वस्तुएं नहीं खरीद पाते, जिससे देश की वस्तुओं में खपत नहीं हो पाती है। और इसकी वजह से क्या क्या होता है, एक तो बेकारी बढ़ती है, ब्याज की दरें निम्न हो जाती है, आर्थिक गिरावट का भी कारण ये बन जाता है। ठीक है, तो अत्यधिक बल जो है चूँकि पूंजी निवेश पर दिया जा रहा है, ये नहीं कि जो अधिशेष बच रहा है, जो मुनाफा मिल रहा है, उस मुनाफे को अपने यहाँ जो काम कर रहे हैं, उनके यहाँ पर जो मजदूर काम कर रहे हैं, उनका वेतन बढ़ा दिया जाए। उनका अगर वेतन बढ़ जाएगा तो इनकी क्रय शक्ति बढ़ जाएगी, क्रय शक्ति बढ़ेगी तो उनका जो है क्या कहते हैं, वस्तुएं जो बना रहे हैं वो वो ज़्यादा से ज़्यादा बिकेंगी। तो इससे क्या होगा, फिर साम्राज्यवाद का विस्तार नहीं होगा, रुक जाएगा। ठीक है, परिणाम स्वरूप होता क्या है, अपने ही देश में पूंजी का निवेशकार जो निवेश जो है उनको लाभकारी नहीं लगता है। ऐसी स्थिति में हॉब्सन के अनुसार केवल दो ही विकल्प हो सकता है। एक विकल्प जो कि उनके अनुसार उचित भी है और वो मानते हैं कि उद्योगों से होने वाले मुनाफे का एक बड़ा भाग जो है मजदूरों को आय के रूप में दे दिया जाना चाहिए, जिससे उनकी शक्ति, क्रय शक्ति बढ़ेगी। दूसरा जो कि साम्राज्यवाद का कारण है, अधिशेष पूंजी का होना। अधिशेष पूंजी का दूसरे देशों में जाकर निवेश किया जाए। जो दूसरा कारण मानते हैं वो क्या है कि जो अधिशेष पूंजी है वो क्या कर रहे हैं, दूसरे देशों में जाकर निवेश कर रहे हैं, जहां से अधिक से अधिक लाभ वो कमा सके। तो आपने देखा कि साम्राज्यवाद को ये क्या मानते हैं, किस तरीके से साम्राज्यवाद पनपता है, और साम्राज्यवाद पनपने का जो मुख्य कारण क्या है कि वहाँ के जो उद्योगपति हैं, जो वहाँ के उद्योगपतियों को जो प्रॉफिट मिल रहा है, उस प्रॉफिट का वो पूंजी का निवेश करना चाहते हैं कहीं और जाकर। बजाय इनका मानना है कि ऐसा करने के बजाय क्या करना चाहिए उद्योगपतियों को, उनको अपनी पूंजी का अधिकतर भाग जो है, अपने प्रॉफिट का, अपने मुनाफे का अधिकतर भाग जो है वो वहाँ के काम कर रहे मजदूरों को दे देना चाहिए, उनकी आय के रूप में या उनको बोनस के रूप में, ताकि उनकी जो क्रय शक्ति है, उनके पास पैसा आ सके। क्रय शक्ति बढ़ेगी तो वो बाजार से वस्तुएं जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा खरीद सकेंगे। ठीक है, ये तो था इनके सिद्धांत, इनके विचार। अब आ जाते हैं इसके कुछ आलोचक। इसकी, इनकी आलोचना भी जो है कई आधारों पर की जाती है। तो इसमें कोई संदेह नहीं है, देख लेते हैं आलोचना में कि क्या है। तो इसमें कोई संदेह नहीं है कि साम्राज्यवाद के आर्थिक विश्लेषण के संदर्भ में हॉब्सन ने कुछ महत्वपूर्ण और कारगर बातें कही हैं, परंतु इसके लिए उन्होंने पूंजीवाद, पूंजीवादी उत्पादन के ढांचों को दोषी ठहराया, दो, दोषी नहीं ठहराया। जो साम्राज्यवाद के लिए है उन्होंने पूंजीवाद को दोषी नहीं ठहराया, बल्कि उन्होंने आय के गलत वितरण को गलत ठहराया। उनका मानना था कि आय का जो गलत वितरण है वो पूंजीवाद, साम्राज्यवाद का मुख्य कारण है, ठीक है। तथा उसका विश्वास था कि सामाजिक तथा वित्तीय सुधारों के माध्यम से साम्राज्यवाद से मुक्ति पाई जा सकती है। क्या माना उन्होंने? उन्होंने माना कि सामाजिक सुधार और वित्तीय सुधार से क्या हो सकता है कि साम्राज्यवाद से मुक्ति पाई जा सकती है। इसके अलावा एक और जो आलोचना की जा सकती है वह औद्योगिक पूंजीवादी समाजों में आर्थिक वितरण में परिवर्तन करने के पक्ष में थे, लेकिन उन्होंने जो है ये नहीं बताया कि जो ये आर्थिक परिवर्तन होगा, आर्थिक जो वितरण है इसमें परिवर्तन जो लाएगा वो लेकर कौन आएगा। तो दूसरी आलोचना इसी आधार पर इनकी की जाती है कि हॉब्सन ने किसी ऐसे सामाजिक वर्ग का का वर्णन नहीं किया खुले रूप से कि कौन इन सुधारों को क्रियान्वित करेगा, इन सुधारों को करेगा कौन। तो इसका कोई उन्होंने प्रत्यक्ष रूप से या खुलकर कोई चर्चा नहीं करी उन्होंने, इस वजह से दूसरी आलोचना इन्होंने इसकी इस आधार पर की जाती है। पहली जो आलोचना है वो किस आधार पर की जाती है कि इन्होंने उत-, पूंजीवादी उत्पादन जो है उसको साम्राज्यवाद का मुख्य कारण नहीं बताया। उन्होंने बताया आ, क्या कहते हैं, आय के गलत वितरण को मुख्य कारण बताया। तो पहली आलोचना तो ये है कि आय का गलत वितरण साम्राज्यवाद के कारण नहीं है, बल्कि क्या है कारण, पूंजीवादी उत्पादन, ज़्यादा से ज़्यादा जो उत्पादन हो रहा है जिसकी वजह से तुम्हारे मन में ये लालच जाग रही है कि हम जाकर किसी और देश में के ऊपर कब्जा जमाएं और वहाँ पर अपनी वस्तुओं को बेचें। तो ये जो प्रवृत्ति है ये साम्राज्यवाद का मुख्य कारण है, आलोचकों का ये मानना है। दूसरा जो कारण बनता है वो क्या है कि हॉब्सन का मानना है, हॉब्सन ने क्या कहा था कि जो आय का जो वितरण है अगर उसको ठीक कर लिया जाए तो क्या हो जाएगा, साम्राज्यवाद से मुक्ति मिल जाएगी। लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि इस कार्य को करेगा कौन, इस कार्य को, इन सुधारों को क्रियान्वित करने का बीड़ा कौन उठाएगा। तो दूसरी आलोचना इस आधार पर इनकी की जाती है। तो I hope ये वीडियो जो है आप लोगों को पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।